उत्तरप्रदेश में यादव परिवार के लिए वक्त कुछ ठीक नहीं चल रहा है यादव परिवार दो हिस्सों में बढ़ चुका है एक तरफ अखिलेश यादव और डिम्पल यादव समाजवादी पार्टी को मजबूत करने की कोशिशों में जुटे है वहीं दूसरी तरफ अपर्णा यादव के बाद शिफपाल यादव ने भी सपा के खिलाफ मोर्चा संभाल लिया है यानि फिलहाल मुलायम सिंग यादव का परिवार दो हिस्सों में बढ़ गया है इन सब के बीच में एक बड़ी खबर आ रही है मिली जानकारी की माने तो यहाँ पर जब से बीजेपी ने दिनेश लाल यादव निरहुआ को लोगसभा सीच से उपचुनाव के लिए आगे बढ़ाया है अब सीधे सीधे सपा की तरफ से भी तस्वीर साफ हो गई है यादव वर्सेस यादव की लड़ाई इस बार आजंगर लोगसभा सीच पर आपको नजर आएगी क्योंकि अब निरहुआ को टककर देने के लिए दिमपल यादव का चुनावी मैदान में उतरना लगभग तै हो गया है आपको बता दे दिमपल यादव का नाम तै हो जाने के बाद ये परिस्तिती भी साफ हो चुकी है कि इस बार भाजपा अपड़ना यादव को आजमगर में प्रचारक के तौर पर आगे करेगी ताकि देवरानी और जिठानी के बीच भरपूर भिड़त आजमगर लोगसभा सीट पर दिखाई पड़ सके आपको बदा दे राजनीतिक सरगर्मिया उत्तर प्रदेश में इस एक फैसले के बाद काफी ज्यादा बढ़ गई है क्योंकि अब यादव परिवार की लड़ाई करवाने का फैसला भार्दिये जनता पाटी ने सीधे तौर पर ले लिया है नेक्स्ट नाइब न्यूस्रूम के डिपॉर्ट